हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चानल आज मैं लेके आई हूं चावल के आटे से बनी भी बहुत ही तेश्टी नास्ता की रेस्पी यह रेस्पी आपने ना कभी बनाई होगी और ना ही कभी खाई होगी तो चलिए पर बनाते हैं तो यहां पर मैंने एक कटोरी चावल का आटा ले लिया है आप किसी भी कब से या फिर कटोरी से ले सकते हैं अब हम इसमें स्वात के नुशार नमक डालेंगे अब हम इसमें आदी चमच जीरा डालेंगे तो इसे एक बार अच्छे से मिला लीजिए यहां पर मैंने पानी गरम होने के लिए रख दिया है चावल का आटा हमेशा गरम पानी से ही गुन दे नॉर्मन पानी से ना गुन दे तो अब हम क्या करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और आटा को गुन देंगे तो एक अठा एक साथ पानी ना डाले इस आठा को हमें ना जादा गीला करना है और ना ही जादा सुखा रखना है तो अच्छे से आठा को मिला ले तो ये दिखिए हमने आठा को गूंद लिया है इस अच्छे से मिला के हम इसे 5 से 10 नट के लिए रख देंगे अब हम स्टफिंग की त्यारी करते हैं तो यहाँ पे मैंने 4 उगलेवे आलू ले लिया है इसे हम क्या करेंगे कद्दू कस करेंगे तो सारे आलू को कद्दू कस कर ले तो आलू को हमें बारिक वाली जो कद्दू कस होती है उसी से करना है ध्यान राइस में गाठे ना हो तो यह देखे हमने सारे आलू को कद्दू कस कर लिया अब एसमें एक बारिक कटा हुआ प्याज डालेंगे एक बारिक कट्वी रिमिश डालेंगे अब एसमें बारिक कट्वी धन्या पत्ति डालेंगे अब इसमें स्वात के अनुसार नमक डालेंगे नमक हमने आटा में भी डाला है तो इसी साथ से नमक डालें अब हम इसमें आदी चमच गरम मसाला पॉडर डालेंगे और सब को अच्छे से मिला लेंगे तो यह देखे हमने इस अच्छे से मिला लिया अब हम क्या करेंगे हाथों में हलका साथ पानी लेंगे और आटा को अच्छे से मिला लेंगे ताकि अच्छे से सौप्ट हो जाए अब हम इसके तीन लोई तोड़ेंगे तो इससे बराबर भागों में बांटके लोई तोड़ ले अब हम एक लोई को उठाएंगे और इसे पहले चिकना सा करेंगे और इससे गोल गोल करके हम इसे रोटी के तरब बेलेंगे तो हल्का सा पहले आटा को छड़क ले ताकि यह चिपकेना तो चलिए अब इसे रोटी के तरफ बेल लेते हैं तो इसे अच्छे से चारों तरफ से अच्छे से बेले ताकि यह कहीं मोटा और कहीं पतला ना रहे तो यह देखिए रोटी हमने त्यार कर ली अब हम आलू का जो श्टपिंग है वो ऐसे चम्मच से लेंगे और इसे चारों तरफ से फैला देंगे तो इसे साफधानी से चारों तरफ से फैला दे तो एक से दू चम्मच आलू इसमें अच्छे से फैलाए और हर कोने में इसे फैलाए तो यह देखे हमने आलू कच्छे से फैला लिया अब हम क्या करेंगे एक साइड से उठाएंगे और इसे रोल के तरह बनाएंगे लेकिन यह रोल में थोड़ा चप्टा सा बनाना है तो इसे हातों से यह से प्रेस करते वे रोल को बना ले तो हातों से इसे फ्रेस करते जाएं ताकि आलू अच्छे से सेट हो जाएं और इसका जो किनारा है इसे अच्छे से सेट करें तो अब हम इसमें कट लगाएंगे तो हम इसे चार भागों में कट लगाएंगे आप अपनी साफ से इसमें कट लगाईए तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं प्लेट में तो इसी तरह से हमें सब को तयार कर लेना है तो इसी तरह से इसे पहरे रोटी बना ले और उपर से आलू वाला जो श्टफिंग हमने तयार किया था वो ऐसे चारो तरब से फैला के इसे हमें रोल के तरब बना लेंगे और इसी तरह से सारे बना के तयार कर ले यहाँ पर हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है ध्यान रहे तेल अच्छा सा गरम होना चाहिए अब हम इसमें एक एक करके नास्ता को डालेंगे तो यहाँ पे हमने टोटल चार नास्ता को डाला है गैस को अब हम मीडियम कर देंगे और मीडियम आज पर हम इसे दोनों साइट से अच्छा सा कलर आने तक पकाएंगे तो ये देखिए एक से दो मिनट हो गया है तो हम इसे पलट देते हैं और इसे slow to medium आज पर इस फ्राइ करें तेज आज पर फ्राइ ना करें नीट उपर से जल जाएगा अंदर से कच्चर आ जाएगा तो इसे ऐसे एक से दो बार इसे पलट पलट के फ्राइ करें ताकि ये अच्छे से फ्राइ हो जाए तो ये देखिए नास्ता मारा दोनु साइट से अच्छे से फ्राइ हो गया है इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है तो अब हम इसे निकाल लेंगे और बचेवे नास्ता को उमें ऐसी फ्राय कर लेना है दोनु साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक तो ये दिखिए गर्मा गरम चावल के आटे का नास्ता बन की त्यार है आप इसे मन पसंद चतनी के साथ सर्व कीजिए आप इसे एक बार जुरूर ट्राय कीजिएगा बहुत ही देश्टी लगता है खाने में बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे अगर आपको ये रेस्पी मेरी अच्छी लगी हो तो प्ली लाइक करें कमेंट करके जुरूर बताएं अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चानल को सस्क्राइब कर लीजिए मिलती हूँ एक नही रेस्पी के साथ तक बाइब बाइब